हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम types of culture media देखेंगे। कल के वीडियो के लिए सॉरी, कल मैंने फॉर्म ऑफ culture media का एक वीडियो बनाया था, उसमें वॉइस आप लोग तक नहीं पहुंच पा रही है, तो उसको मैं आज लास्ट में रिवीजन कर दूंगा। तो चलिए बिना किसी देरी के आज हम types of culture media पढ़ते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे बेसल media. ठीक, बेसल media में ये एक प्रकार की culture media होती है। क्या होती है? culture media होती है। It is a simple media. This media contain peptone, mineral salt and water. Extra nutrient not present in this media. क्या होता है इसमें? यह एक सिंपल media होती है, इसमें peptone, mineral salt and water क्या होता है, कंटेन होता है। इसमें एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट जो होता है वो प्रेजेंट नहीं होता है। This media only support the growth of micro organism. ये media क्या करती है? ये media माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ को सपोर्ट करती है। किसके ग्रोथ को सपोर्ट करती है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ग्रोथ को ओनली सपोर्ट करती है। एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल में है न्यूट्रिएंट एगार, दूसरा है न्यूट्रिएंट ब्रोथ। ये है बेसल media का एग्जाम्पल। अब हम नेक्स्ट media देखेंगे, इनरिच्ड media. ठीक, इनरिच्ड media जो होती है या extra nutrient present are, present are in this media like blood serum. इसमें क्या होता है? इसमें एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होता है, जैसे कि ब्लड हो गया, सीरम हो गया, ये सब क्या होते हैं, इसमें एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट प्रेजेंट होते हैं। ठीक, micro organism that do not grow in basal media they grow in this media. क्या होता है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बेसल media में ग्रो नहीं करते हैं वो इनरिच्ड media में ग्रो करते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल में हो गया ब्लड एगार। ब्लड एगार किससे मिलके बना होता है? Nutrient agar plus blood. Nutrient agar और ब्लड को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? ब्लड एगार बनेगा। दूसरा है चॉकलेट एगार। चॉकलेट एगार कैसे बनता है? Blood agar plus blood agar को हीट कर देंगे तो क्या बन जाएगा? चॉकलेट एगार बन जाएगा। तो हम नेक्स्ट media देखते हैं। देखिए तीसरी media है सेलेक्टिव media. ये सेलेक्टिव media क्या होती है? This media contain some substance that particulate the growth of, of the some micro organism and inhibit the growth of other micro organism. क्या करती है ये जो सेलेक्टिव media होती है वो पर्टिकुलर इसमें कुछ सब्सटेंस प्रेजेंट होते हैं, क्या करते हैं जो पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रोथ कराते हैं और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके ग्रोथ को क्या कर देती है, इनहिबिट कर देती है। क्या कर देती है? इनहिबिट कर देती है। एग्जाम्पल देखिए, XLD agar for salmonella and shigella. XLD agar का यूज़ किया जाता है साल्मोनेला और सिजेला के लिए, ये जैसे सेलेक्टिव media है एक्सएलडी एगार। ठीक है, देखिए अब हम देखेंगे differentiate media, differential media. Differential media क्या होती है? This media differentiates one media from other another media. क्या करती है? एक media को दूसरे media से क्या करती है? डिफ्रेंशिएट करती है। एग्जाम्पल देखिए, जैसे ये है मैकोंकी एगार, ये एक media है, ठीक है। ये क्या है? यह एक media है, ठीक। यह media एक bacteria को दूसरे bacteria से क्या करता है? डिफ्रेंशिएट करता है। जैसे लैक्टोज फर्मेंटिंग bacteria है, इसको क्या करेगा? नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग bacteria से डिफ्रेंशिएट करेगा। दूसरा एग्जांपल देखिए, ब्लड एगार है, इसमें हीमोलिटिक bacteria और नॉन हीमोलिटिक bacteria को क्या करेगा? डिफ्रेंशिएट करेगा। इसकी को बोलते हैं डिफरेंशियल media, ठीक है। अब हम आगे media देखेंगे। देखिए नेक्स्ट media है इनरिचमेंट media, ठीक है। The function of this media is similar to that of selective media. इसका जो फंक्शन होता है वो सिमिलर होता है किसके? Selective media. अभी हमने सेलेक्टिव media पढ़ा, उसमें एक्सएलडी अगार का यूज़ करते हैं साल्मोनेला और सिजेला के लिए। सेम इसका भी फंक्शन सेम उसी से ऐसा होता है सेलेक्टिव media जैसे। लेकिन अब देखिए आगे में, the only differentiate difference, difference between the two media is that selective media is solid media and enriched media, enrichment media is liquid media. जो सेलेक्टिव media होती है वो क्या होती है? वह सॉलिड media होती है। कौन सी media होती है? Solid media. और जो इनरिच्ड में इनरिचमेंट media होती है वो क्या होती है? वह होती है लिक्विड media, ठीक है। सेलेक्टिव media क्या है? Solid media and enrichment media क्या है? लिक्विड media, ठीक है। इसका एग्जाम्पल देखिए, selenite F broth for salmonella species. Salmonella species के लिए सेलेनाइट एफ ब्रोथ का यूज़ किया जाता है, इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। अब नेक्स्ट media देखिए, नेक्स्ट है ट्रांसपोर्ट media, ठीक। यह क्या होता है? This media is use to transport the present delicate micro organism in the specimen. क्या होता है? डेलिकेट जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो उनको ट्रांसपोर्ट करने के लिए ट्रांसपोर्ट media का यूज किया जाता है, ठीक है। This media contain certain enzyme that are prevent overgrowth and death of micro organism. इस media में कुछ ऐसे सर्टिन एंजाइम प्रेजेंट होते हैं जो, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के ओवरग्रोथ और डेथ से क्या करते हैं? प्रिवेंट करते हैं। एग्जाम्पल देखिए ट्रांसपोर्ट media के, Amies transport media and Stuart transport media. तो आज की इस वीडियो में हमने types of culture media पढ़ा। कल के वीडियो में हमने फॉर्म ऑफ culture media पढ़ा था, लेकिन वह किसी टेक्निकल इशू की वजह से उसमें आवाज़ नहीं आ रही थी, तो उसको आज मैं फिर से रिवीजन कर दे रहा हूँ इसी वीडियो में। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, इसमें आपको वॉइस अच्छे से सुनाई देगी, तो देखिएगा लास्ट तक, ठीक है। आज के वीडियो में मैं फॉर्म ऑफ culture media को बहुत ही अच्छे तरीके से और वॉइस के साथ बताऊंगा। उस, कल के वीडियो में आप लोग को वॉइस नहीं मिली थी, उसके लिए सॉरी। देखिए सॉलिड media, देखिए फॉर्म ऑफ culture media सबसे पहले देखते हैं। तो फॉर्म ऑफ culture media तीन फॉर्म में culture media प्रेजेंट होता है। फर्स्ट होता है सॉलिड media, सेकंड होता है लिक्विड media एंड थर्ड होता है सेमी सॉलिड media. अब हम सबसे पहले देखेंगे सॉलिड media, ठीक। तो agar work as a solidify reagent in this media. इस media में एगार जो होता है वो सोलिडिफाइंग रिएजेंट का वर्क करता है, which is obtain from seaweed algae. ये कहाँ से प्राप्त किया जाता है? सीवीड एल्गी से प्राप्त किया जाता है, ठीक। Agar melt at 98 degree Celsius and solidify at 42 degree Celsius. Agar is inerted. Agar जो होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट है 98 degree Celsius and solidifying time है 42 डिग्री सेल्सियस। एगार क्या होता है? इनर्ट होता है। अब देखिए gelatin is a other solidifying reagent which is melt at 22 degree Celsius. जो जिलेटिन होता है वह अदर सॉलिडिफाइंग रिएजेंट होता है जिसका मेल्टिंग पॉइंट है 22 degree Celsius. Gelatin is derived from collagen protein. इसको कहाँ से प्राप्त किया जाता है? कोलेजन प्रोटीन से प्राप्त किया जाता है जेलेटिन को, ठीक। Agar is commonly used in place of gelatin because the agar is inerted. Agar का यूज़ कहाँ पे किया जाता है? जेलेटिन के स्थान पे किया जाता है क्योंकि एगार जो होता है वो इनर्ट होता है। द एगार में रीमेल्ट आफ्टर सोलिडिफाई। क्या होता है? एगार रीमेल्ट वो हो जाता है आफ्टर सोलिडिफाई होने के बाद। एगार का सोलिडिफाइंग पॉइंट देखिए यहाँ पे 37 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है और यहाँ पे ऊपर में मैंने आपको बताया 42 डिग्री सेल्सियस। तो 37 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक इसका क्या होता है? मेल्टिंग सोलिडिफाइंग पॉइंट होता है, ठीक। अब देखिए आगे, micro organism multiply at the inoculation site in solid media to form a colony of the visible form. क्या होता है? जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो मल्टीपल क्या होते हैं, इनकुलेशन साइट में प्रेजेंट होते हैं। वो क्या करते हैं? सॉलिड media में विजिबल कॉलोनी जो होती है इनकी विजिबल फॉर्म में दिखाई देती है, ठीक है। देखिए solid media is collected in petri dish, petri plate, test tube. क्या होता है? सॉलिड media को पेट्री डिश या पेट्री प्लेट में लिया जाता है, ठीक है। अब देखिए लिक्विड media, लिक्विड media जो होती है वो micro organism grow freely in this media, it grow in turbidity form. क्या होता है? जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो फ्रीली इन दिस media, इस media में ग्रो करते हैं और कौन से फॉर्म में ग्रो करते हैं? वो टर्बिडिटी फॉर्म में ग्रो करते हैं, ठीक। Agar is not used in this media, इस media में एगार का यूज़ नहीं किया जाता है। It is use in test tube, इसका यूज़ किसमें, इसको किसमें लिया जाता है? टेस्ट ट्यूब में लिया जाता है। अब देखिए इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है? It use in biochemical testing, motility testing and blood culture. Biochemical testing में किया जाता है, मोटिलिटी टेस्टिंग में किया जाता है एंड ब्लड culture में किया जाता है, ठीक।
अब देखिए इसका कुछ डिसएडवांटेज भी है। The bacteria can not be identify by observing this media. इस media को ऑब्जर्व करने पर जो bacteria है उसको हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं, ठीक। In this media we can not check the purity, और इस media में हम प्योरिटी को भी चेक नहीं कर पाते हैं। एग्जाम्पल देखिए, nutrient broth and Luria broth, ये लिक्विड media का एग्जाम्पल है। देखिए लास्ट है सेमी सॉलिड media. यह क्या होता है, it is a, it is in jelly form. यह क्या होती है, जेली फॉर्म में प्रेजेंट होती है। Semi solid media is collected in test tube. इसको किस में लिया जाता है, टेस्ट ट्यूब में कलेक्ट किया जाता है। This media is mainly use to transport micro organism. इस media का यूज मेनली किस में किया जाता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। एग्जाम्पल देखिए, Amies transport media, Stuart transport media, ये सोमी सेमी सॉलिड media का एग्जाम्पल है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि डेली इसी तरह के वीडियो हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। Thank you.